नमस्कार मंदल न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है आईए पेश करतें आज के कुछ प्रमुख वो मुख के समाचा अब तक यदि आपने मंदल न्यूज के इस चैनल को लाइक वो सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल से जल इस चैनल को लाइक वो सब्सक्राइब जरूर कर दें जिली की सांसर नवनीत राना ने आज शंकरनगर परिसरिस्थित अपने आवास पर बुलाई की पत्रकार परिशद में कहा कि राजापे ट्रेलवे उडानपूल पर शहर के शिव प्रेमी नागरी को द्वारा शत्रबती शिवाजी महराज की प्रतिमा इस्तापित की गी थी यदि यह नियमों का उलंगन था तो प्रिशासन ने पुतले को उसी इससान पर ढांका रखना चाहिए था लेकिन वहां से पुतला हटाने के साथ ही चबूतरे को भी तोड़ दिया गया जिससे शिव प्रेमियों की भावना आहत हुई और स्याही फेकने वाली घटना घटित हुई जो हाला कि अपने आप में कोई बहुत बड़ी घटना नहीं थी लेकिन इसे लेकर गिस सरज से राजनितिक रंग दिया गया और जिन लोगों का इस मामले से कोई लेना देना नहीं उनके खिलाब सीज़े घारा 307 के तहर हर्ट्या के प्रयास का मामला दर्श किया गया उससे हम डरे नहीं है बलकि हमारा होसला और भी अधिक मजबूत हो गया है अब चाहे जो हो जाए लेकिन ठतरपती शिवाजी महराज का पुदला राजाबे ट्रेलबे ओवर ब्रीच पर ही इससाफित किया जाएगा योडे लोका जोडे दिस्ताद आए त्यानना तुम्ही जे कारवाई होते ते करा और रात्री साड़े आकरा वस्ता नोट जाते और तैचा मदे कुन्या मदे कि अटेंटू मडर लीजार मारे प्रेंत यहाँ वाला गुना दाखिल करता है इस समय 649 राना ने एफायर दर्श करने में हुई देरी के साथ ही विधायक रवी राना के खिलाफ मामला दर्श कराने को लेकर जीला पालक मंची येशोमर्धी ठाकूर्दवार अपचास से अधिक फोन लगाई जाने का आरोप लगाते हुए पुलिस की अची सक्रीटा प पाउन दर्श में इस सक्रावर शर्वार अंखें का राना लगाते है क्योघ खर्वक रवाख कंग रवी रर्याकूर्धी अधिक रव्य र मामला दर्श कराते है दाखल नहीं जाली अमचे आदेनी य पवार जायबां ते मन योडा मोटा कि जसा तो व्यक्ति मापी मांगा लाला ते वस ते नहीं मन्तला कि मी तुला माप किला मनुँँँँद। योडी मोठी गटना जाले अनंतर सुद्दा मोठे नेते तेला बाजू नीठे होता आणि या कमिश्नर साहबान योडा प्रशने हैं माज़ा कि जी गटना सकाडी 12-12 वस्ता घलली राजा पेटला तेची एफायर तुम्ही रात्री चाड़े अकरा वस्ता करता मन दहात तास आपन जोपी काड़तो तो कि कोनती प्लानिंग पूर्ण जिल्ल्या चे जोड़ी पालक मंतरी आए आणि के राज्या मदू जे सीम ओफिस मदना जोपरेंता फोन येत नहीं तित परेंता तुम्ही बयान देत नहीं पहला बयान होता कि मी कोणाला ओडखत नही कोनी शाई फेकली मला माइत नहीं आणि फक्त जे वीडियो मदे दिस्त तेंचा बर तुम्ही गुना दाकल करा आप पहला स्टेट्मेंट आई उक्त साही बांचा कमिश्नर चा आणि सगड मीटिंगा जाले नंतर पन्नास फोन हे रिकाम जी आये आए आमची गाजिन मिनिस सचर आउंची अमराबती मदे काई काम ने पन्नास फोन डिपार्ट्मेन अ प्लिस दिपार्ट्मेन ला करते कि रवी राणा ला फसवा नहीं जी एचा मदे नवनी जी राणा ला सुद्धा फसवा अनि तींचे साथ नमनी तराना बर गुना दाकल करा सीयम चे ओफिस मद न फोन एते, सीयम चांगते कि दोनी आंदर खासदार नहीं आप एचा मदे तुम्ही तीन से साथ मदे अड़कवा मी अड़ी सांगते, आज तुमची सत्ता है, तुमची पावर है, तुमची गाजिन मिनिस्टर है तो योड़ा मोटा दुरी ओप्योग, आज परेंत मारास्टे ची जनता नी कदी घड़ लेला पालना नहीं, हाँ अमला टाकाच है न इस पत्तरवारता के बाद विगर्द बुधवार को राजबे ट्रेलवे अंडर पास में सही फेके जाने की घटना का शिकार वे मनपा आयूक्ट डॉक्टर प्रवीन आश्टीकर से मुलाकात करने और उनका हालकाल जानने है तु आज कैम पर इसरिस्थित आयूक्ट के सरकारी आवास पर पहुंची किन्तू अपनी तबियत खराब रहने तता डॉक्टर दौर आराम करने की सलह दिये जाने की वज़ग को आगे करते वे आयूक्ट आश्टीकर ने सांसर नौनी तराना से मिलने से इनकार कर दिया ऐसे में अपने दर्जनों संबत्षकों के साथ आयूक्ट आवास पर पहुंची सांसर नौनी तराना को वहां से उल्टे पाउं वापीस लोडना बड़ा आणी तेची पूर्न माई पी गेने साथी आणी तेनना सांत्वन करने साथी मी तेंची बेट खेत होती मी अब आणी तेनना रचकारन क VERती ऑपे ये काई ने लैट करने है ये आणी तत्या सांसर पहुंची बेट खेत होने लावा खेत होती तो अश्जार आणा-टो समय बड़ा आपमान नहीं है। आपमान नहीं है। आप 25 लाग लोकान ना रीप्रेजन करते हैं। आपमान करते हैं। आपमान नहीं है। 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 इसके साथ ही इस चिठी में यह भी लिखा है कि इस जीवा को कुछ लोगों के पैसे देने बाकी हैं। रेलवे पुलिस के पास उपलब्द सेसेटी वे फुटेज में योगेश रात के साड़े दस बजे के आसपस रेलवे पुलिया पर घूमता दिखाई दिया। रेलवे पुलिस ने घटना का पंचनामा करते वे आकास्मिक मौत का मामला दर्च किया। फेकने वाली महिलाओं को पहचानते भी नहीं है। तीन दिन की पुलिस कस्टेडी रिमान में रखे जाने के बाद भी इन पांचों ने इस एक बयान के अलावा अनने कोई नई बात नहीं कही है और इस मामले को लेकर किसी का भी नाम नहीं लिया है। पहसी जानकारी विश्वसनी सुत्रों के जरी पता चली है। और दो माह के करावा सो पचीस हजार रुपे के जुर्मानी की सजा सुनाएगी। जिसे लेकर अपनी प्रतिक्राय देते वे राज्य मंत्री बच्चुकलू ने कहा कि यदे भी वह नियाग व्यवस्ता और अदालती फैसले का सम्मान करते हैं लेकिन गत्रों जो फैसला हुआ वह कई लिहाज से गलत वह अनियाकारक है। राज्य मंत्री बच्चुकलू के मुताबिक जिस फ्लैट को लेकर यह पूरा बखेडा है। यह एक तरह से हलफ नामा तयार करते समय उनकी ओर से हुई एक छूटी सी भूल थी जिसे बहुत बड़ा मुद्दा बना दिया गया जिसके पीछे एक बड़ी राजनिती काम कर रही है। मूलता अमराउती जिले के परतवाला की निवासी तथा अमराउती शहर में रहने वाली न्यायमूर्थी पुष्पा गनेडी वाला ने गतरोज अपने पत से इस्तीफा दे दिया। तो दैनिक अमराउती मंदल द्वारा उनसे टेलीफोनी वारतालाब करते वे उनके द्वारा अकस्मात उठाये गए इस कदम के बारे में बाच्चित की गी। इस बाच्चित के दोरान न्यायमूर्थी पुष्पा गनेडी वाला ने अपने कामकाज के साथ ही जुडिशरी क्षेत्रे से सम्मधित कई विश्यों को लेकर अपने विचार रखे जिसके तहट उन्हें ने कहा कि एक हाई कोड जस्टिस के तोर पर उन्होंने अपने ग्य जीला वर सत्र नयायला इस्तर पर जाकर काम करने की बजाए उन्होंने इस्तीफा देना ज्यादा बेहतर समझा और अब वे अपनी खुट की लौफ़न बनाते वे हाई कोड लेवल पर अपनी प्रैक्टिस करेंगी विगत बुधवार को मनपा एक टे डॉक्टर प्रवीन आश्टीकर रस सही खेटने के साथ ही हमला किये जाने की घटना के खिलाब महानगर पालिका के सभी अधिकारियों वो कर्मचारी उत्वारा काम बंद अंदोलन शुरू किया गया जो शुक्रवार 11 फरवरी तक जारी रहा वहीं शनिवार और रिवार को साप्ता एक आवकाश है ऐसे में जारी सब्ता के दोनान महानगर पालिका का काम काज बुरी तरह प्रभावित हुआ इस समय मनपा के आगामी चुनाओं के मद्देनेजर घोशित कीगी संशोदित प्रभाग रशना को लेकर आपतिवा आक्षब स्विकार करने का काम चल रहा है जिसके लिए अंतिम्तिती 14 फरवरी तै कीगीगी किंदु जारी सब्ता में बुद्वार से काम बंद अंदोलन जारी रहने के चल थे आपतिवा आक्षब दर्श कराने का काम धरा का धरा रहा रहा है वहीं अब समय 14 फरवरी से मनपा में एक बार फिर कामकाज पूरुवर शुरू होगा ऐसे में समय को मनपा के पांचों जो में पकड़ा गया था पश्याट उन्हें अंर्वर्य के आपर उन्के चारे पानी की वेवस्ता की ती पस्याद अदालत ने गवर्य की खिलाइ-पिलाई की राश्य करने के बाद उटों का ताबा उटपालुकों को देने और उटों को वापिस राजिसान ले जाने का आदि इसे में पूरी कानूनी प्रिखिया पूर्ण करते वे आज इन अठावन उटों को उनके मूल मालिकों के सुपूर्द किया गया और उन्हें अमरावती से राजस्तान जाने के रुमती दी गी। इससे पहले इन सभी अठावन उटों की गौरश्टन संसान में टैगिंग करते वे उनकी जानकरी को बाकादार इस्टर्ड में दर्च किया गया और यह जानकरी भी आदालक के सुपूर्द की गी। 24 गंटे के दोरान जिले में 119 COVID संकर्मीत मरीज पाये इसके साथ ही लंबे समय बाद संक्रमीतों की संख्या में थोड़ा उचाल देखा गया। अब active positive मरीजों की संक्या 653 हो गई है इन active positive मरीजों में मनपक शेत्र के 248 वा ग्रामिन शेत्र के 405 मरीजों का समावेश है इसमें से 57 मरीज COVID अस्पताल में भरती हैं वहीं मनपक शेत्र में 217 वा ग्रामिन शेत्र में 389 मरीजों को home isolation में रखा गया है साथी 24 गंटे के दौरान जीले में 165 मरीज COVID मुक्त भी हुए 24 गंटे के दौरान जीले में 1213 संधहितों के थोट सब सैंपलों की जांच की गई जिसमें से 9.81 फीसद की टेस्ट रिपोर्ट पोजिटिव आई वहीं इस समय कोविट संक्रमितों के COVID मुक्त होने का प्रमाण 97.85 फीसद के इस्तर पर है आज समुचे संभाग में कुल 329 कोविट संक्रमित मरीज पाया गया जिनमें अकोला के 35 यौतमाल के 26 बुल्धाना के 88 वह वाशिम के 61 मरीजों का समावेश है साथी राहत वाली बात यह भी रही कि आज संभाग में 819 मरीज कोविट मुक्त हुए जिनमें अकोला के 77 यौतमाल के 170 बुल्धाना के 231 वह वाशिम के 116 व्यक्तियों का समावेश है वहीं बीते 24 घंटे के दोरान संभाग के अकोला जिले में दो संक्रमीटों की मौत हुई है विधायक सुलबा खोड़के दोरा उपलब्द कराई की 1 करोड 22 लाफ रुपे की निधी से जमील कॉलनी प्रभाग में कई विकास कामों का शुबारम किया गया साथ ही आज प्रभाग में विविध विकास कामों का लोकारपन वो भुमी पूजन खुद विधायक सुलबा खोड़के के हाथों किया गया कोविट संक्रमेंट काल के दोरान अमरावती अजनी इंटर सिटी एक्स्प्रेस को बंद किया गया था जिसके कारण अमरावती से नाखपूर अपडाउन करने वाले यातियों वो व्यापारियों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है वहीं इन दिनों स्टी बस सेवा भी लगबग बंद है इसके अलावा अमरावती से जबलपूर के लिए चलने वाली रेल गाड़ी भी केवल नाखपूर से ही चलाई जा रही है ऐसे में स्टेशन मास्तर के माध्यम से महानगर याति संगरवारा विभागी रेल व्यवस्था पक कोई ग्यापन भीजवाया गया और 23 फरवरी तक अमरावती अजनी इंटर सिटी एक्स्प्रेस सहित अमरावती जबलपूर ट्रेन को शुरू नहीं किये जाने पर रेल रो पर रेल विभागी जबलपूर ट्रेन के साथी शपत पत्र में मुंबई की प्रॉपर्टी छिपाने के मामले में चांदुर बजार की अदालत ने राज्यमंत्री बच्चुकडू को दोशी करार देते वे दो माहा की सजा सुनाई है ऐसे में जनता से माफी मांगने की बज बजली बजली व पर रा वावाज वन्य। करें इस आशे की मांग को लेकर आजात समाच पार्टी वो भीम आर्मी द्वारा महाविजरंग के सायक अभियंता को ग्यापन सौपा गया सरकार द्वारा लॉड़ोन काल में बिजली उभोकताओं की ओर से अदा किये गए बिजली बिलों की रकम ग्रहकों को वापिस लोटाई जाए इस आशे की मांग को लेकर विजर्ब राचे आंदुलन समीची की दानगा खंडेशोर साखा द्वारा आज महाविजरंग कंपनी क विजर्ब यूट विलफेर सुसाइटी द्वारा संचालित राममेगे इंस्टिटीट आफ टेकनोलोजी एंड रिसर्च महाविज्याले के विविज शाखाओं के संशोदक विद्यार्थियों व प्राध्यापकों को ऑस्टेलियन पेटेंट ऑफिस द्वारा एक ही समय में साथ पेटेंट का बहुमान प्राप्त हुआ है जिसमें संगणक विभाग को छे तता यांतरिक विभाग को एक पेटेंट बहाल किया गया इन सभी संशोदक विद्यार्थियों व प्राध्यापकों का विदर वियूत वेलफेर सुसाइटी के अध्यक डॉक्टर निचिन ध पारेले में किया गया और सरो सम्मत्री से ट्रस्स के अध्यक्षपत पर शहर के सूप्रसित्य व्यवसाईवा एक्वीरा देवी संसान के विश्वा से चंद्रेशेकर भून रूख तधा उपाध्यक्षपत पर सामाजी कारेकरता रविन्र घंडेकर एवं सची उपत पर क् चार्चर्ड अकाउंटर शाम सुंदर राठी का ट्रस्ट के कोश्या देशपत पर चैन किया गया है शिवाजी शिशा संस्ता द्वारा संचाली डॉक्टर पंजावरा देश्मुक इस्मत्री वैद्धी की महविद्यालेवास अस्पताल के त्वचारों के विवाग में अता सिद्धी विनाएक मंदिर के विकास के लिए ट्रस्ट के पदारीगारियों द्वारा आज भाजपा प्रदेश सदस्य वो मनपा के सभागरू नेता तुशार भारती को ग्यापन सौंपा गया हमराधी कुंधाली मार्ग पर निर्मल सुद्गिर्णी के पास आज दोपर तेजगर्थी से जा रही कार का टायर अचनक फड़ जाने के कारण हुई भीशन सड़क हाथसे में पती-पत्नी समेट पुत्री की मौक्षे पर ही मौथ होगे वही कारचालग महिला गंबी रूप से घायल होगी यौतमल तैसिल के कीनी गाउं में आडी के रुपए को लेकर एक विवाद हुआ था इसी विवाद में परिशित वेक्ति ने जानलेवा हमला करते वे आडी एजेंट के तोर पर काम करने वाले प्रकाश राठोड का गला काट कर उसकी हत्या कर दी गटना को अंजाम देने के बाद अमोल पवार, विरेंदर राठोड वा हेमन पवार ये तीन आरोफी मौके से फरार हो गए त्यूसा पुलिस सानाच शेतर के मौदाशी शेतर चेंदुरजना बजार में विलास मदूकर राओ राजूर कर नामक किसान ने फासी लगाकर आत्मत्या कर ली जानकर के मुतबिक यह किसान फसल नहीं होने की वज़े से काफी परेशान था तीवसा पुलिस ने गटना इसल का पंचनामा कर लाश को पोस्ट मराटम के लिए रवाना किया गालगे नगर पुलिस साना शेत्र के कॉटन गिरिन कॉलनी में एक महिला को नोकरी लगाने का प्रलोबन देते वे उसकी इजाज़त के बिना उसके बैंक खाते से 1,79,000 रुपए ऑनलाइन तरीके से निकाल कर उसके साथ धोका धड़ी की गई शिकायत मिलने पर पुलिस ने अपराद दर्शकर आगे की करवाई शुरू की है बढ़नेरा पुलिस वरब पुरानी वस्ती बढ़नेरा के पाच बंगला परिसर में अवए तरीके से देशी शराब की तसकरी करते वे तीन आरूपियों को धरा गया जिनके पास से 45,000 रुपए के कमाल बरामत किया गया है बुलधाना अपराशाखा पुलिस ने शेगाओं शहर में मोटर सैकल चोरों के गिरहों को गिरफतार करने में सफलता प्राप्त की है साथी इन चोरों के पास से चोरी की 17 मोटर सैकले बरामत की गई है